Hello students, welcome to channel Maths Mint by Kamlesh. आज मैं सॉल्व करूंगा class 10 maths question number 4 exercise 6.2 Ncert book से। चैप्टर है triangles. I hope you will please like and subscribe this channel. Thanks. In question दिया हुआ है, इन फिगर, फिगर क्वेश्चन में बुक में दिया हुआ है, ये फिगर है इसका। D E parallel to A C, ये डी ई है पैरेलल टू ए सी है, मीन्स ये ट्रायंगल बी ए सी में ए सी के पैरेलल क्या हो गया, डी ई हो गया। एक ये हुआ। दूसरा फिर दिया हुआ है D F, D F parallel to A E, तो ये ट्रायंगल बना दिया बी ए ई, जिसमें ए ई के पैरेलल डी एफ हो गया। ठीक है, लेकिन इसमें क्वेश्चन में हम क्या देखते हैं कि जो बी ए है ये साइड दोनों ट्रायंगल के लिए है, बी ए ई के लिए भी है और बी ए सी के लिए भी ये है, और इसका पॉइंट है जहाँ से दोनों ट्रायंगल के लिए पैरेलल लाइन निकलता है वो पॉइंट डी है। इसका मतलब इसी से इसका रेशियो इसका रेशियो बराबर होगा इस ट्रायंगल के साइड के रेशियो का भी और इस ट्रायंगल के बड़े ट्रायंगल के साइड का रेशियो का भी। यही इस सवाल का मेन पॉइंट है याद रखने का। ठीक है, अब देखते हैं इन ट्रायंगल बी ए सी, ये बी ए सी बड़ा सा ट्रायंगल आउटर ट्रायंगल है, उसमें डी ई क्या है, D E parallel to A C है, ये गिवन है। तो बाय बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, जिसको शॉर्ट में बी पी टी भी बोलते हैं और इसको थेल्स थ्योरम भी बोलते हैं। ठीक है, इसमें क्या देख लिया, इसके मुताबिक क्या होगा, इस ट्रायंगल में बी ए सी में, बी ए सी में ये हो गया बी ई बाई ई सी, क्योंकि ये पैरेलल लाइन डिवाइड करता है, D E parallel line divide करता है, तो ये पॉइंट एक ये ई सी के रेशियो में बी डी डी ए के रेशियो में होगा, तो B E by E C equal to ये हो जाएगा B D by D A. ठीक है, ये बी पी टी फॉर्मूला में क्या कहता है, थ्योरम में क्या कहता है, एक अगर ये ट्रायंगल है और इस ट्रायंगल का ये साइड, अगर इस साइड ये लाइन इस साइड का पैरेलल है ये, तो A by B will be C by D, ये होगा A by B is equal to C by D.
साधारण लैंग्वेज में इसको ऐसे ही समझ सकते हैं, ये एक ट्रायंगल है जिसका ये एक लाइन के पैरेलल दूसरा लाइन है। तो ये मान लीजिए कि इसका मेजरमेंट ए है, इसका बी है, इसका सी है और इसका डी है। तो क्या होगा, दोनों का ratio A by B will be equal to C by D, ये होता है। उसी के हिसाब से यहाँ कर दिया। ये ट्रायंगल है, बी ए सी है, डी ई पैरेलल है, तो क्या हो गया, A by B is equal to C by D. ठीक है, इसको हम कर देते हैं इक्वेशन वन। ठीक है, फिर हो जाएगा सिमिलरली इन ट्रायंगल, दूसरा ट्रायंगल क्या हो गया, B A E, B A E, इसमें क्या गिवन है, इसमें गिवन है D F, D F parallel to A E, A ये है। तो इससे फिर क्या हो जाएगा, इस ट्रायंगल में B F by F E, B F by B F by F E इस ट्रायंगल के लिए, बी ए ई ट्रायंगल के लिए एफ ई ये भी बराबर हो जाएगा उतना ही B D by D A. यही इसका है कि ये कॉमन साइड है, कॉमन पॉइंट है, इसी से इसका आंसर निकलेगा। इसको इक्वेशन कर देते हैं टू, ये भी होगा बाई बी पी टी, ये भी बाई बी पी टी हो गया। अब इसमें हम क्या देखते हैं, दोनों इक्वेशन में क्या देखते हैं, B D by D A, B D by D A right side में दोनों इक्वल है, लेफ्ट साइड के दोनों के इक्वल का। इसको इससे लिखते हैं by equation one and two. अब देखिए B E by E C, B E by E C is equal to B D by D A, और ये B D by D A है B F by F E के बराबर। ठीक है, तो ये क्या देखते हैं, ये दोनों बराबर है, ये दोनों क्या है, बराबर है, तो इससे निकल गया। सो क्वेश्चन में पहले ये दिया हुआ है B F by F E दिया हुआ, तो इसीलिए ये और ये बराबर, तो पहले इसको लिख लेते हैं B F by F E equal to B E by E C. यही प्रूफ करना है, प्रूफ्ड हो गया। अगर आपको अच्छा लगा हो तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब कर दें। थैंक्स।